एक बहुत बड़ी नदी बहती थी उसके पास में ही एक जंगल भी रहता था जिसमें एक छोटा सा गाउं होता था उसमें शंकर और शांता नाम के पती-पत्नी रहते थे शंकर तो बहुत अच्छा था लेकिन उसकी पत्नी शांता जो थी वो बहुत ही बड़ी लड़ाकू थी हर छोटी मोटी बात पर सारे लोगों से जगड़े किया करती थी उन लोगों का एक बेटा था जिसका नाम सुरेश था सुरेश पूरे 30 साल का हो गया था लेकिन शान्ता के बारे में गाउ में सभी लोग जानते थे कि वो कितनी बड़ी लड़ाकू है इसलिए कोई भी अपनी बेटी को सुरेश के लिए देने के लिए राजी ही नहीं होता था जिससे बेचारा सुरेश ऐसी ही अपनी जिंदगी गुजारता था कभी जंगल जाकर लकडिया काट कर लाता तो कभी घांस ही सही काट कर लाया करता था कभी फल लाता तो कभी कुछ और करता था कहने के लिए उनके पास खेट तो होते थे लेकिन फिर भी जंगल की खूबसूरती को देखने का सुरेश का बहुत मन करता था जिससे वो जंगल में जाता और सुन्दर सुन्दर जगाहों को देख कर खुशुआ करता था एक बार ऐसे ही जंगल जाकर वापस आ रहा था तो सुरेश की नजर कुमारी नाम की एक लड़की पर पढ़ जाती है वो पानी का एक बरतन लेकर एक खुब सुरसे दोते के साथ बात कर रही थी जिसको वो ऐसे ही देखने लगा फिर अपने घर जाकर वो सारी बात उसके माता-पिता से बताता है उस लड़की के वारे में सुनते ही शांता पिगड़ गई और उस पर चिलाने लगी क्या पानी लेकर जा रही थी और तुने उसको ऐसी हालत में देकर पसंद किया अरे गलियों में जोपडियों में रहने वाले को अगर घर की बहु बनाएंगे तो हमारी इज़द बचेगी क्या ऐसी लड़की को घर की बहु बनाने के बात करता है अरे सीता ये देखना तेरा यही तो बखवास सारे लोगों को दुख देता है पहले जो बेटा बोलना चाहता है उसको बोलने तो दे न पहले ही लड़ती जगडती खड़ी हो जाती है और हर एक इंसान के अंदर कोई न कोई कमी धूढती ही रहती है अरे तेरा बेटा थोड़ी न कोई जवान लड़का है और कितने लड़कियों को तुम मना करती रहेगी अगर आई साही चलता रहेगा न तो तेरे बेटे की साधी कभी न होगी शंकर के इस तरह से चीखते ही एक ही बार में शांता भी सोच में पढ़ जाती है सोचने लगती है कि उसका पती भी शायद ठीक ही कह रहा है एक बार जाकर कुमारी के घरवालों से मैं बात करूंगी ऐसे ही सोचकर वो उन लोगों के घर तो जाती है लेकिन कुमारी उसको बिलकुल अच्छी नहीं लगती फिर भी दोनों बच्चे एक दूसरे को फसंद करते हैं इसके वज़े से उन लोगों की शादी हो जाती है कुमारी बहुत जादा सुन्दर थी और बहुत जादा समझदार भी थी जो भी काम घर में होता था सारा काम अकेली ही समाल लिया करती थी जाहे शांता उससे कुछ भी क्यों न कहे बिल्कुल चुप चाप रहकर हर बात का खामुशी सही समधान देती थी जो भी वो लो मना किये बिना ही करती थी लेकिन फिर भी शांता का मन नहीं भरता था हर चोटी बड़ी बात पर उस पर चिलाया करती थी लेकिन ये बहुत ज़ादा सबर से रहा करती थी एक दिन की बात है कि सुरेश जेंगल का काम देखने के लिए जाता है और अपना काम खतम करके आ रहा होता है तभी उसने देखा कि दो तोते एक दूसरे के साथ धेर सारी बाते करते हुए आपस में खेल रहे थे सुरेश उन लोगों को इशारा करता हुआ एक पत्थर उनकी तरफ फेक देता है तभी एक दोता आकर उसके पैरों के पास गिर जाता है और दूसरा दोता उड़कर चला जाता है जो दोता उसके पैरों के पास गिर गया था उसको चोट आई थी जिसको देखकर बेचारे सुरेश को रहम आ जाता है और उस पर तरस खाकर अपने घर अपने साथ लेकर चला जाता है अरे सीता ये तो सीता है ना क्या हो गया इसको ये जी सीता को क्या हो गया ये चोट कैसे लगी अरे कुमारी इतना भी मत घबराओ इसको कुछ नहीं हुआ है कुछ शिकारी आ गए थे और वो लोग इस पर तीर मारने ही वाले थे मैंने इनकी जान बचाने के लिए एक पत्थर से उनको इशारा दिया था लेकिन उससे पहले ही उनका तीर इसके पंखो पर लगया था और शायद इसलिए ये जखमी हो गई है सिता वैसे तुम्हारा राम कहा है कुछ तो बोलो न सिता सुनिये सिता मुझे बहुत अच्छे से पता है हम इसको यहीं पर रख लेंगे न हम इसकी देखभाल अच्छे से करेंगे अरे देखो देखो आई बड़ी महरानी अब तो तो को चुडियों को भी हमारे घर में रख कर पालेगी क्या अपने आपको कोई जमिनदार थोड़ी न समझती है एक तो तूरी ठहरी बिखारन अब इन पंच्छियों को भी हमें पालना पड़ेगा क्या अरे ओ बड़िया ये क्या बोल रही हो तुम कुमारी के खिलाफ एक और शब्द में नहीं सुनूंगी अगर तुम कुछ और बोलोगी तो मैं मेरी चोट से तुमको चुभाऊंगी हाँ हाए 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 ये तो देखो ये तोता भी बात करने लगा हम अब ये तोता भी मुझे सबक सिकाएगा शायद यही लगता है सीता को कुमारी अच्छे से जानती थी जिसकी वज़े से वो आराम से कुमारी के पास रहा करती थी और कुमारी भी सीता का पुरा खयाल रखती थी उसके पंख को जो चोट लगी हुई थी उस पर वो दवाई लगाती थी और वक्त पर उसको खाना भी खिलाया करती थी शांता तो हमेशा कुछ नकुछ सुनाती ही रहती थी और सीता भी उसके साथ साथ धेर सारी बकवास किया करती थी शांता का ये बकना और उसकी बकवास दोनों ही कुमारी और सीता को भी आधची बन गई थी शांता एक बात कहती तो सीता उसके बदले में साव बाते किया करती थी इन दोनों का ये खेल देखकर शांता का पती शंकर जो था वो बहुत जादा खुश होता था शंकर सोचता था कि अगर उसकी लड़ाखु पतनी के साथ बातों की जंग अगर कोई कर सकता है तो वो सिर्फ सीता ही है इस बात को लेकर शंकर बहुत जादा खुश भी हुआ करता था कुछ समय ऐसा ही गुजर गया था एक बार की बात है कि कुमारी बेहोश होकर गिर जाती है उसको अस्पताल लेकर जाते हैं तभी डॉक्टर ने उसकी जांच की और उसको बताया देखिए इनकी तबियत बहुत खराब है आप लोग चाहे कितना भी पैसा क्यों न खर्च करें लेकिन इनका शरीर किसी भी प्रकार की दवाई को अकसप नहीं करेगा अब इनके उपर उम्मीद रखना बंद कर दीजिए कुछ ही दिन की महमान है बात में भगवान की मरसी अरे बेहोस होकर गिर गई है ये बात जानकर मैं तो सोच रही थी कि कुछ खुस खबरी देने वाली है लेकिन ये क्या ये तो बिमार ही निकली इसलिए तो मैंने पहले ही कहा था कि ऐसे लड़की को हम अपने घर की बहुन नहीं बनाएंगे आप लोग मेरी बात सुनते ही कब हो देखो तो हमारी नसी भी खराब है अरे ये तुम क्या बोल रही हो कुमारी की हालत ऐसी है और तुम जले पर नमक छिड़क रही हो शान्ता तुम्हारा तो दिमाग ही ठीक से काम नहीं करता तुम्हारी बहु तुम्हारे लिए इतनी सेवा करती है और तुम उसको ये उपहार दे रही हो बहुत ही बुरी हो तुम सीता तुम रुखो ऐसी बात सासुमा से मत करो माजी मुझे माफ कर दीजिये मैं आप पर बोज बन गई लेकिन मरने से पहले मैं आपका हर एहसान चुका दूंगी कुमारी की कही बाते सुनकर उसका ससुर और उसका पती दोनों ही बहुत जादा दुखी हो जाते हैं कुमारी की परिस्तिती को देख कर सीता ठीक होने के बाद भी उसे छोड़कर उसके पती राम के पास नहीं जाती है क्यूंकि सीता को कुमारी बहुत अच्छी लगती थी और मुश्किल वक्त में उसका उसने पूरा साथ दिया था सुरेश भी बहुत दुखी होकर दूसरे दिन जंगल की तरफ निकल पड़ता है तभी एक तोता बहुत बड़े आकार में बदल जाता है और फिर सुरेश के उपर हमला करने लगता है सुरेश का एक हाथ भी तोड़ देता है और उसकी गर्दन पर वो लगातार हमला करता रहा बहुत ही गुसे के साथ उससे बात करने लगा तुम्हारी गलती की वज़े से मैंने अपनी पत्री को खोया है तुम जिन्दा नहीं बच सकते तुमने मेरे पत्री के जान ली है मैं तुम्हें जिन्दा नहीं छड़ूंगा अरे नहीं नहीं पहले मेरी बात तो सुनिये आपको गलत फहमी हो गई है आपके पत्री सीता को कुछ नहीं हुआ है वो जिन्दा है और मेरे ही घर में है आपको मेरे बात का विश्वास नहीं तो आप मेरे साथ चल कर मेरे घर में देख सकती है नहीं तुम जोड बोल रहे हो तुमने पत्थर से मेरे पत्री पर हमला किया था ये मैंने खुद देखा था और पता नहीं उसको कहा कहा चोड लगी मेरे पत्री को कितरी तकलीफ हुए होगी वो मुझे चोड़ कर चली गई सुरेश की कही कोई भी बात तोता राम बिलकुल नहीं सुनता है बहुत ही गुसे में आकर बार-बार अपनी बड़ी सी चोच को लेकर उसे चुभाता गया जिससे बिचारा सुरेश महा पर अपना दम तोड़ देता है फिर सुरेश की कही बातों को सुन कर तोते ने सोचा कि शायद ये लड़का ठीक कह रहा है एक बार जाकर मैं उसके घर के पास देख लूगा इतना सोच कर वो घर के बाहर जाता है और एक पेड़ पर बैठ कर सीता कहा है इसके लिए ढूनता रहता है तभी उसकी नजर सीता पर पड़ती है तो उसने देखा कि सीता तो वहाँ बहुत ही खुशी से जी रही है तब जाकर उसको महसूस हुआ था कि उसने जजबाती बनकर बिचारे मासूम एक इनसान की जान ले ली थी ये बात का एहसास उसको होते ही उसके आखों में आसू भी आ जाते हैं तभी अपने मामूली रूप में आ जाता है और बिल्कुल पहले की तरह बदलता है फिर जाकर सीता से बात करने लगता है सीता सीता तुम जिन्दा हो क्यों सीता तुम जिन्दा रहने के बाद भी मेरे पास वापस क्यों नहीं लाट कर आई अरे राम तुम कैसे हो बहुत वक्त हो गया तुम्हें देख कर पता है सिता को न बहुत जादा चोट लगी थी तभी से लेकर ये मेरे पास रह रही है लेकिन चिंता करने की कोई बात नहीं है अब तुम्हारे सिता बिल्कुल ठीक हो गई है न अगर तुम दोनों मिलकर कहीं जाना चाहते हो तो तुम जा सकते हो हाँ कैसे हैं आप ये दिखो ये कुमारी है और इसे का पती जिसका नाम सुरेश है उसे ने मेरे जान बचाई थी पता है आपको मैं जब जखमी हो गई थी तब वो मुझे अपने बच्चे की तरह मेरा खयाल किया था सब कुछ इतना जल्दी जल्दी हो गया कि मैं कुछ आप से कह नहीं पाई थी मुझे माफ कर दीजिए इसलिए आपके पास नहीं आई हाँ ये लो अब ये ही देखना बाकी रह गया था पहले से ही एक दोता हमारे जान पर बैठा हुआ था अब ये दूसरा भी आ गया है अरी ओ सिता अब ये कोन है तेरा बाई फ्रेंड है क्या आओ आओ पूरे परिंदे पूरे जानवर हमारे घर वे घुस जाओ और मेरे घर को भी जंगल बना दो तोता राम सिता को दूसरी तरफ बुलाता है और जो कुछ भी हुआ था वो सारी बात सिता से बता देता है बात जानने के बाद सिता बहुत गुस्ता होती है और कहती है कि वो यहां से अभी के अभी चले जाए लेकिन बेचारा राम दोता बहुत जादा दुखी था अपने किये गलती का उसको एहसास हो गया था रोता हुआ वैसे ही बैठा रहा ये सब देख रही कुमारी उनके पास आती है और फिर जो कुछ भी हुआ था सारी बात जान लेती है फिर कुमारी भी बहुत जादा रोती है उसको ये एहसास होता है कि मेरे जिन्दा रहते हुए ही मेरे पती की मौत मैंने देख ली ऐसे दुस्तिती भगवान किसी को ना दे अब सोच सोच कर डर रही थी कि आखिर ये बात वो घर वालों को कैसे बताए बहुत जादा रो रही थी इतने में सीता उड़ती हुई जहां सुरेश की लाश पड़ी थी वहाँ जंगल में चली जाती है और अपना आकार पूरी तरह से बदल लेती है बड़ा सा तोता बन जाती है और फिर सुरेश को अपनी किसी जादोई शक्ती से दुबारा से जिन्दा करती है और फिर सिता सुरेश दोनों ही मिलकर घर वापस लोटते है अपने पती को सही सलामत देखकर कुमारी बहुत जादा ही खुश हो जाती है लेकिन सुरेश को जिन्दा देखकर राम तोते की तो सासी ही अटक गई थी बिना देर किये सिता के पास जाता है और इस तरह से राम तोता बात करने लगता है ये तुमने क्या कर दिया सिता? जो शक्ति हमारे पास थी तुमने उसका इस्तमाल किया? आज के बाद तुम एक मामुले तोता बनकर रह जाओगी आज के बाद हम जादो एक तोते बनकर पते पत्नी की जिन्दगी नहीं बिता पाएंगे मुझे माफ कर दीजिये राम इतना समय आपके प्रेमिका बनकर आपके पतनी बनकर मैं बहुत खुश होकर अपने जिन्दगी गुजारे थी लेकिन आज हमारी कलती की वज़े से इन दोनों के जोड़े जिदा हो जाए ये मैं कभी परदाश्ट नहीं करूँगी मैंने अपनी शक्ती का इस्तिमाल किया और इसके पती की जान बचाई थी मेरे बाकी के जिन्दगी मैं ऐसे ही बिता लूँगी अगर तुम भी मेरे साथ रहना चाहते हो तो अपनी शक्ती का उपयोग करो और कुमारी की जिन्दगी बचा लो अपनी पत्नी सीता की बात सुनकर राम तोता बहुत जादा खुश होता है जो खयाल उसको नहीं आया था वो उसकी पत्नी को आया था इस बात को लेकर वो बहुत गर्व भी महसूस करता है अपनी गलती की माफी मांगता है और हमेशा ही उन लोगों के साथ मिलकर रहने का वो इराधवी कर लेता है जो वर्दान उसके पास था उसकी माया शक्ती का उपयोग करता है जो बिमारी कुमारी को हो गए थी पूरी तरह से उसको ठीक कर देता है अपना अपना वर्दान इस्तमाल करने के बाद दोनों ही तोते मामूली आकार में बन जाते हैं अब उनके पास कोई शक्ती या जादू नहीं बचा लेकिन फिर भी सुरेश और कुमारी के साथ मिलकर अपनी जुन्दगी बहुत खुशे-खुशे बिताने लगे